नमस्कार डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है Trishul Defence Academy के Youtube चैनल पे। आज मैं अभिनव मेहरोत्रा बात करूंगा यूपी कांस्टेबल के बारे में। 18 से 22 साल के युवा यूपी में, यूपी पुलिस में कांस्टेबल के रूप में भर्ती हो सकते हैं, पर शर्त ये तीन चरण में ये पेपर दें। पहले लिखित परीक्षा, लिखित परीक्षा के बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो दौड़ होती है जिसमें हाइट नापा जाता है, और उसके बाद मेडिकल। इन तीनों प्रक्रियाओं के बाद मेरिट बनती है। ये टोटल जो पूरा प्रोसेस होता है वो लगभग आठ महीने से दस महीने लेता है, लेकिन प्रदेश ने बावन हज़ार वैकेंसीज की ये घोषणा कर दी है, यानी कि अब समय है तैयारी करने का। एस्पिरेंट्स अक्सर मेरे से युवा पूछते हैं कि जी यूपी कांस्टेबल का पूरा पैटर्न क्या है। आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि अगर आपको उत्तर प्रदेश पुलिस में कांस्टेबल के रूप में भर्ती होना है तो कैसे, क्या, कौन सा पेपर देना होगा, कैसे दौड़, कितने दौड़ की तैयारी करनी होगी। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लिखित परीक्षा यानी कि रिटन इम्तिहान चार पेपर होंगे। पहला होगा सामान्य ज्ञान, जिसको इंग्लिश में जनरल नॉलेज कहते हैं। अड़तीस सवाल होंगे छिहत्तर नंबर के। हर सवाल पे दो नंबर मिलेंगे। हर गलत जवाब पे minus zero point two five marking है, यानी कि नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि अगर गलत सवालों के उत्तर देंगे तो नेगेटिव मार्किंग होगी। दूसरा पेपर सामान्य हिंदी है, जनरल हिंदी जिसे इंग्लिश में बोलते हैं। सैंतीस सवाल होंगे चौहत्तर नंबर के। तीसरा पेपर है संख्यात्मक क्षमता यानी कि न्यूमेरिकल एबिलिटी की, अड़तीस सवाल होंगे छिहत्तर नंबर के। चौथा पैटर्न है मानसिक क्षमता यानी कि मेंटल एबिलिटी का सवाल, इसे इंटेलिजेंस क्वोशंट भी बोलते हैं, सैंतीस सवाल चौहत्तर नंबर के। ये चारों मिला के डेढ़ सौ सवाल होंगे, तीन सौ नंबर के होंगे। हर सही जवाब पे प्लस टू और हर गलत जवाब पे माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव। दो घंटा यानी कि एक सौ बीस मिनट मिलेंगे ये डेढ़ सौ सवाल को लगाने के लिए। ये जैसे ही लिखित परीक्षा खत्म होगी, इसका रिजल्ट लगभग महीने दो महीने में इसके घोषणा होगी और फिर चालू होगा फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, जिसमें सबसे पहले हाइट नापी जाती है। लड़के एवं लड़कियों दोनों का कैटेगरी वाइज हाइट की रिक्वायरमेंट अलग-अलग है। अगर आप जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी या शेड्यूल्ड कास्ट कैटेगरी के हैं तो आपकी हाइट 168 सेंटीमीटर होनी चाहिए। वहीं अगर शेड्यूल्ड ट्राइब के हैं तो 160 सेंटीमीटर लड़कों के केस में, और लड़कियों के केस में एक सौ बावन सेंटीमीटर चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी या एससी कैटेगरी के हैं। वहीं एसटी यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर। लड़कों के केस में चेस्ट यानी कि सीना भी देखा जाता है एक्सपेंशन के साथ और बिना एक्सपेंशन के। लड़कों के केस में सीना उन्यासी सेंटीमीटर चाहिए बिना एक्सपेंशन के और चौरासी सेंटीमीटर चाहिए एक्सपेंशन के साथ। वहीं शेड्यूल्ड ट्राइब के साथ 77 सेंटीमीटर चाहिए बिना एक्सपेंशन के और बयासी सेंटीमीटर चाहिए चेस्ट एक्सपेंशन के साथ। लड़कियों के केस में चेस्ट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। लड़कियों के केस में मिनिमम वेट या वजन 40 किलो होना अनिवार्य है। जैसे ही आपकी हाइट, चेस्ट और वजन नापा जाता है वैसे ही फिर दौड़ चालू होती है। लड़कों के केस में 4800 मीटर यानी कि 5 किलोमीटर में 200 मीटर कम 25 मिनट में पूरी करनी है। वहीं लड़कियों के केस में 2400 मीटर यानी कि 2.5 किलोमीटर में 100 मीटर कम 14 मिनट में पूरी करनी है। ये सारी दौड़ के बाद आप अपने घर चले जाते हैं और फिर मेरिट बन के आती है। ये थी पूरी यूपी कांस्टेबल की भर्ती प्रक्रिया, ये पूरा था रिक्रूटमेंट प्रोसेस। इस पूरे रिक्रूटमेंट प्रोसेस में लगभग 8 से 10 महीने लगते हैं, लेकिन प्रदेश ने, प्रदेश सरकार ने आश्वासन दिया है कि बावन हज़ार भर्तियों का पूरा सिलेक्शन 2024 से पहले हो जाएगा। तो ये सही समय है उस युवा के लिए जो 18 से 22 साल का है, जिसने कसम खाई है कि अब वो प्रदेश के लिए कुछ करेगा। एस्पिरेंट्स, पिछले 19 सालों से Trishul Defence Academy लगातार थल सेना, वायु सेना, नौसेना में जवान देता आ रहा है। अब इन जवानों को अग्निवीर बोलते हैं। हमारी गिनती 3000 से ज़्यादा जवान 19 सालों में Trishul Defence Academy फौज को दे चुका है। अब Trishul Defence Academy की बारी है प्रदेश को कांस्टेबल देने की, यूपी सरकार को पुलिस देने की, पुलिस वाले तैयार करने की, और ये सारी चीज़ें होंगी Trishul Defence Academy के यूपी कांस्टेबल बैच में, जहां मात्र साढ़े चार हजार रुपये में हम पूरा का पूरा लिखित परीक्षा का कोर्स कवर कराएंगे। एडमिशन लेने से पहले बच्चों को 5 दिन का डेमो क्लास देंगे। डेमो के बाद एक बार विश्वास हो जाएगा, उसके बाद प्रत्येक इतवार इतवार को पुराने यूपी कांस्टेबल के पेपर लगाएंगे। एस्पिरेंट्स, ये बैच छोटे बच्चों का, छोटा बैच साइज करेंगे, 50 बच्चों का एक बैच करेंगे और इसको पूरा का पूरा गवर्न करेंगे रिटायर्ड डिप्टी एसपी रैंक के एक अधिकारी। एस्पिरेंट्स, अगर आपका भी सपना वर्दी पहनने का है, प्रदेश के लिए कुछ करने का है, तो आज ही Trishul Defence Academy के ऑफिस में संपर्क करें। नीचे लिखे हुए व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझसे व्यक्तिगत रूप में सवाल भी पूछ सकते हैं। अगर कोई कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है तो सवाल पूछ सकते हैं। और साथ ही नीचे लिखे हुए हेल्पलाइन नंबर चौरासी हज़ार आठ सौ तीस तीस पे हमसे, हमारे टेलीकॉलर्स से बात करके सारा प्रोसेस समझ सकते हैं। बने रहिएगा Trishul Defence Academy के साथ। प्रदेश ने आपके लिए बहुत किया है, अब आपकी बारी है। बहुत अच्छा मौका है, मौका हाथ से मत गवाइएगा, यूपी कांस्टेबल की तैयारी करिएगा।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें Trishul Defence Academy.